Hello friend, welcome to the channel Solution. आज के इस सिलेबस वाले वीडियो से हम शुरू करने वाले हैं हमारे human anatomy and physiology 2 के वीडियो लेक्चर्स। एक को हमने कंप्लीट किया है, अब बारी आती है 2 की। तो धीरे से अब आप 2 के एक एक टॉपिक को देखना शुरू कर सकते हैं। ये जो सिलेबस हम फॉलो कर रहे हैं वह है छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद टेक्निकल यूनिवर्सिटी, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटीज़ में सिलेबस ऊपर नीचे हो सकता है, टॉपिक तो सेम है। तो हमने जो फर्स्ट कवर किया है अब सेकेंड कवर करेंगे, तो इनमें से आपका सारा काम हो जाएगा। तो आज के वीडियो में हम ब्रीफ डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर हम कौन-कौन से टॉपिक को पढ़ेंगे, कौन से टॉपिक आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और कौन से टॉपिक आपके डेली लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से और कॉम्पिटिशन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा जो यूनिट है या टॉपिक है वो इंपॉर्टेंट हो सकता है। सबसे पहले अगर हम देखें यूनिट 1 का, तो यूनिट 1 कहता है बॉडी फ्लूइड एंड blood, यानी कि आपके बॉडी में जो मूव करने वाले फ्लूइड हैं इंक्लूडिंग blood, including lymphatic system, तो वो क्या हैं और इसके अंदर क्या-क्या फंक्शंस, क्या डिजीज, क्या डिसऑर्डर, क्या उनकी सिंथेसिस या क्या कुछ खास बात है वो आपको पढ़ना पड़ेगा। इसमें आप देखोगे बॉडी फ्लूइड के बारे में, composition and function of blood, ये एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है सेमेस्टर के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद आपसे पूछ रहा है हीमोपोएसिस क्या है। हीमोपोएसिस में हम पढ़ेंगे कि आपका जो blood है उसका फॉर्मेशन कैसा होता है, the formation of haemoglobin. Next point है हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन कैसे होगा। एनीमिया क्या है, mechanism of action of coagulation, जो आपका blood क्लॉट होता है वो कैसे क्लॉट होता है। ब्लड ग्रुपिंग के बारे में पढ़ेंगे और ये जो आपका ब्लड ग्रुपिंग है वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें से क्वेश्चन हमेशा पूछा जाएगा। और अगर आप कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो A B A B O system से ऊपर कई सवाल पूछे जाएंगे। आर एच फैक्टर्स के बारे में देखेंगे, उसके सिग्निफिकेंस के बारे में देखेंगे और आपके blood के कौन-कौन से डिसऑर्डर हैं उनके बारे में बात करेंगे। रेटिकुलो एंडोथेलियल सिस्टम के बारे में भी पढ़ेंगे, तो उसके अंदर एक और टॉपिक है आपका यूनिट 1 में, वह है आपका लिम्फेटिक सिस्टम। तो लिम्फेटिक सिस्टम में देखेंगे लिम्फेटिक ऑर्गन के बारे में, उनके टिश्यू के बारे में, लिम्फेटिक वेसल्स के बारे में, lymph circulation and function of lymphatic system. तो आखिरी वाला जो हिस्सा है फंक्शन ऑफ लिम्फेटिक सिस्टम, इसे आप नोट कर सकते हैं आपके सेमेस्टर के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला जो हमारा यूनिट है वह है unit 2 cardiovascular system. This is the one of the most important unit. ये आपके ना केवल अभी काम आएगा बल्कि आगे सेमेस्टर में जब आप फार्माकोलॉजी पढ़ेंगे तो बहुत काम आएगा। कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम यानी कि आपका हार्ट और ब्लड वेसल। तो इसमें सबसे पहला टॉपिक है हार्ट की एनाटॉमी, कि आखिर हार्ट बना कैसा होता है, कौन से चैम्बर हैं, कितने चैम्बर हैं, ठीक है। उसके बाद देखेंगे ब्लड सर्कुलेशन कहाँ से कहाँ होता है, ब्लड वेसल्स के बारे में हम बात करेंगे, structure and function of artery के बारे में बात करेंगे, वेन एंड कैपिलरी के बारे में बात करेंगे, Elements of the conduction system of heart and heart beat के बारे में बात करेंगे। Regulation by autonomic nervous system, cardiac output, cardiac cycle. Cardiac cycle short question में आता है। उसके बाद रखेंगे हम रेगुलेशन ऑफ ब्लड प्रेशर, जो कि आपके आगे फार्माकोलॉजी में काम आएगा। Electrocardiogram, disorder of the heart, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। डिसऑर्डर ऑफ द हार्ट में आप पढ़ोगे हाइपरटेंशन, एंजाइना, एरिथमिया, इन सब के बारे में हम देखेंगे। आगे बढ़ते हैं यूनिट थ्री का। तो यूनिट थ्री है आपका डाइजेस्टिव सिस्टम। ये भी एक और द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में से, यूनिट में से आप इसे एक कंसिडर कर सकते हो। डाइजेस्टिव सिस्टम इजी है और इंपॉर्टेंट है। इसमें हम देखेंगे आपकी एनाटॉमी ऑफ जीआई यानी कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के बारे में, with special reference to anatomy and function of stomach, खास करके स्टमक। उसमें भी आप देखोगे acid production in stomach, regulation of acid production. उसके बाद देखोगे आप उस एसिड प्रोडक्शन का जो मैकेनिज्म है, कंट्रोल है, किसके सिस्टम के थ्रू, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के थ्रू हम पढ़ेंगे। पेप्सिन के रोल के बारे में पढ़ेंगे, किसके रेस्पेक्ट में, प्रोटीन डाइजेशन के रेस्पेक्ट में, क्योंकि जो पेप्सिन है ना, इसे हम कहते हैं प्रोटियोलाइटिक एंजाइम, तो इसकी भूमिका के बारे में हम पढ़ेंगे। फिर हम बात करेंगे आपके स्मॉल इंटेस्टाइन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है फूड के एब्जॉर्प्शन, न्यूट्रिशन के एब्जॉर्प्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद अगला टॉपिक होगा आपका लार्ज इंटेस्टाइन, उसकी क्या भूमिका है, उसका क्या एनाटॉमी है, क्या फंक्शन है। साथ में हम बात करेंगे सलाइवरी ग्लैंड का, जो कि फूड के डाइजेशन में इनिशियल लेवल से अपनी भूमिका दिखाना शुरू कर देता है। पैनक्रियाज, फिर लीवर के बारे में पढ़ेंगे, मूवमेंट ऑफ गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के बारे में, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिएंट के बारे में पढ़ेंगे। और लास्ट सेगमेंट है डिसऑर्डर ऑफ जीआईटी, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा सेमेस्टर के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इन सबको मैं आपको बड़े ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल के साथ, घरेलू एग्जाम्पल, कभी-कभी डेमो के साथ समझाऊंगा आगे आने वाले वीडियोस में। एक और आ जाता है आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम, जो कि अलग होना चाहिए, लेकिन इसमें सिलेबस में इसमें इसी के साथ डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ ऐड कर दिया है, which, which should be the part of this unit 4। चलिए हम बात कर लेते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या-क्या पढ़ेंगे। Anatomy of respiratory system with special reference to anatomy of lungs, mechanism of action of respiration and regulation of respiration. यहाँ पे कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं बन पा रहे हैं, यहाँ से बनेगा यूनिट 4 में से इसी रेस्पिरेटरी सिस्टम का लंग्स का क्या स्पेसिफिक वॉल्यूम्स होता है, कैपेसिटी होती है, ट्रांसपोर्ट ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस ये पूछा था पिछले बार, artificial respiration and resuscitation method, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में एक आध टॉपिक ही आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा कंपेयर करें तो आ जाएगा। उसके बाद हम पढ़ेंगे यूरिनरी सिस्टम। ये यूरिनरी सिस्टम इंपॉर्टेंट है, ये फार्माकोलॉजी में भी आता है इसकी भूमिका। Anatomy of the urinary tract with special reference to the anatomy of the kidney and nephrons. तो ये क्वेश्चन पूछ चुका है, right structure and function of nephron. तो यहाँ पे function of kidney and urinary tract, physiology of urine formation, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद हम देखेंगे हम micturition reflex and role of kidney in acid base balance. उसके बाद हम देखेंगे the role of R A S in kidney. R A S कई जगह आर ए ए एस लिखा रहता है, जिसका मतलब होता है रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, और इसकी भूमिका किडनी के रेस्पेक्ट में। तो ये जो आपका आर ए एस सिस्टम है बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा आपके आगे आने वाले फार्माकोलॉजी में regarding the hypertension and other disease. उसके बाद यूनिट 5 है हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम। इसमें दो रिप्रोडक्टिव सिस्टम इन्वॉल्व होंगे, मेल फीमेल का। तो anatomy of male and female reproductive system, function of male and female reproductive system, ये क्वेश्चन पूछा है। सेक्स हार्मोन के बारे में पढ़ेंगे जो कि आपने पहले हार्मोन के बारे में पढ़ा ही हुआ है। Physiology ऑफ मेंस्ट्रुएशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्टिलाइजेशन, अब ये जो क्वेश्चन है स्पर्मेटोजेनेसिस का the most important. Oogenesis another the most important question है। प्रेगनेंसी एंड पार्टुरेशन के बारे में भी पूछेंगे, बट यहाँ पे दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक मेंस्ट्रुअल साइकिल पूछ चुका है, स्पर्मेटोजेनेसिस और आपका ऊजेनेसिस, ये कई बार एग्जाम में पूछ चुका है। उसके बाद इसी यूनिट 5 का आखिरी पोर्शन है जेनेटिक्स के बारे में, तो chromosome, gene and DNA, protein synthesis ये पूछ चुका है, जेनेटिक पैटर्न ऑफ इनहेरिटेंस ये भी इंपॉर्टेंट है, बट यहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये हो गया हमारे एनाटॉमी एंड Physiology 2 का इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हम लोगों को आगे कवर करना है सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अब आपके लिए इंटरेस्टिंग चीज़ें शुरू होने वाली हैं, एक एक करके हम टॉपिक्स को कवर करेंगे, व्हाइट बोर्ड और पावर पॉइंट दोनों का मिक्सचर मिला करके डेमो के साथ, कुछ इंपॉर्टेंट घरेलू एग्जाम्पल के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ ताकि आप एनाटॉमी 2 के वीडियोस का नॉलेजफुल एडवांटेज ले सकें। Thank you, take care.